सुप्रभाद बच्चों कख्षा गयर्वी में हम प्रहविज्ञान में पढ़ेंगे आज रश्नों का उत्तरों का अभ्यास करेंगे कोशिका संवर्ष्ना कोशिका के बारे हम बताएंगे हम आज कि कोशिका के क्या परिभासा है कैसे कोशिका किसे कहते हैं माना सरीरे मकानकी तरह भना हो दा चोटी-चोटी एटों के दारा और यहीँ, चोटी-चोटी, सजी, वीटों का बना ही बनी कोशिका है, कहलाती है जो छाइस कहलाती है अब आपड़ें गेगी in these प्रस्नों मैं, कोण हो कोई कोो भर का रहल कने है और कार्यात्मक एकाई है, कोशिका जीवपदाद की सबसे छोटी एकाई है, जो अस्तित को बनाए रखने में सक्षाम होती है, कोशिका ये छोटी एकाई है, ये छोटी एकाई है, ये रूप में होती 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 है, कोशी का कोशी का उसे हम कोशी का कहते ही अब प्रस्त दूसरा है DNA और RNA के कारिये लिखिए कि DNA हमारे शरी में किस तरह कारिय करता है और RNA हमारे शरी में किस तरह कारिय करता है हम देखेंगे अब DNA सरकरा डी आकसी रिबोज होती है और RNA में रिबोज होती है इसमें क्या होती है इसमें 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 इस क्या है DNA में पाए जाने वाले च्छा थाइमिन के रूप में उस्थान पर होते हैं और RNA में यूरेसिल के नामक समाचार होता है DNA में क्या होता है थाइमिन के इस्थान पर होते हैं और RNA में यूरेसिल नामक समाचार होते हैं पर आरेनम के अणुमों की सव्ख्या भी बुड़ेद होने की शक्ती नहीं होती है और डीनम, डीनम में क्या होता है? एजा हुआ दोरा सूत्र होता है क्या होता है डीनमे में? दोरे सूत्र की रचना होती है और दोरे सूत्र से बना होता है आरेने एक सूत्रे होता है आरेने कैसा होता है? एक सूत्रे होता है और डीनमे नाइट्रोजन छार सबे होता है सबे एक निश्चित अवस्तान रहता है और आरेने में नई होता DNA में होता है चार के रूप में और एक निश्य दवस्ता में होता है लेकिन RNA में नहीं होता है प्रशन तीसरा है कि कोशिका की संरजना बनाएं और लिखें तो हम देखेंगे कोशिका की संरजना के वारे है कि कोशिका को अगर हम सुचु रशी से देखते हैं इसकी रचना अथियन के सबल देती है और नावी कला से गिरा होता है और इसमें केंड्रव द्यव या निको फ्लाजमा पाया जाता है कोशिका द्रव में अनेक सुख्ष में अंगर बिक्री हुए अवस्तान में पाये जाते हैं और पाने के कार्म कोशी का द्रव अर्ध पाड़ सकत था गाड़े से दिखाई देते हैं अब हम इसकी सुरजगा देखेंगे कि ये जैसे ये बनी होई है कोशी का कोशी का कला ये बाहरी आवरण कोशी का कला का क्या बोलते हैं कोशीका कला फिए जो रचना निकर ये क्या है कांजी अछ neighbor फिर इखत बुठी पुणी वजह रचना है गौजी बाड़ी। centro अचो और वैक्यूल खाली संद्चना ये क्या है वैक्यून धानी इसको क्या वोते हैं इंदी में धानी और अंतर जाल का ये अंदर खोशिका के अंदर इस type से रचना में जो ती जाल बनाए हुए इन्हें अंतर जालिका बोलते हैं पर लाइसोसो एक प्रैंगल के आगार्टी ये रचनाय पाई पर यह क्या है केंडर्व और यह चोटी सी जो बताई है क्या है रेक्वित केंडर्व और यह केंडर्व भरा होता है है ना क्या करना होता है यह निकोफ्लाज्मा मेंब्रेन भर यह निकोफ्लाज्मा से जिरी हुई होती है साइटोफ्लाज्मा से लाता है और यह पानी की कारण अर्ध पारशक अर्ध पारशक इते हैं और गाड़ा ज्रब की समान दिखाई देती है इसकी सब्रचना के अंदर ह पाइटो कॉशिका की रचना, पाइटो कॉण्धिया कोण उजयाता, शरीर की उजय का ही उनते हैं. अब हम आगे देखेंगे के और प्रष्णों के उगतर हमें, क्या लुटते हैं? उतक की परिवासा एक लिए, उतक की परिवासा एक ही बनावड तर्था कारी के समान कोशिकाओं के सम्हूं को उतक कहते हैं, एक ही बनावड की कोशिकाओं के सम्हूं को हम क्या बोलते हैं? उतक खेते उतक तारे संहु का बना हुआ जार उतक नहीं लाथा उतक कि प्रकाक उपकला उतक माश पेशी उतक सेयोजी उतक और नाड़ी उतक है ना उपकला उतक इनका कारे है सुरख्षा करना श्राह उतकने करना फोशन आभी कारी करते हैं मार्स्पेशियों को इनकार करते हैं इस इलिए ही सायोर जी उतर बताएं सायोजी उतक, सायोजी उतक में बहुत सारी चालिकाओं के बार रही बना हुआ, सायोजी उतक में लाता है, पूश्ट, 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 संवे रुद्पन करने का काम लगते हैं. अब प्रेस्ट पांच देखेंगे कि क्या लिकना है हमें कौकिने. कोशिकाओं के प्रकार लिखते हैं. अज पहला है कोशिकाओं के प्रकार क्या है अस्थी कोशिका? क्या है? अस्थी कोशिका, रुदेर कोशिका, तंत्रिका कोशिका, पेशिय कोशिका, सहयोजी कोशिका, उपकला कोशिका तो अस्ति कोशिका क्या, अस्तियों का, अस्ति को कोशिकाएं बनाती है पेर रुदेल कोशिका, रुदेल बहुँ जाती है, हमारे पूरे रुदेल में कोशिकाएं अब हम आगे पढ़ेंगे कि रस्न छेह में क्या बताया है हिर्दाय पेशी का चित्र बढाईए हिर्दाय की पेशियों का चित्र और उनके बारे में बताईए कि कौन सी रेकित होती कौन सी आरेक्षिया है जो भी पेशिया है उनके बारे जाएं, पहले तो चित्र देखेंगे, इहरदय पेशी का चित्र किस साइस होता है, लकड़ी के आपाइक के जरसे, लकड़ीया होती है, स्टाइक सिर्व ऐसी समझखाईं की बने होती है, यह क्या कराती है यह? रेखिद पेशियां, रेखिद पेशियां, करना चोड़ना हम अपने आप से कर सकते हैं, अन्दाकार पेशियां होती है, कैसी होती है यह बीच पीच में? यह, अन्दाकार पेशियां, सायोजी होता है, यह लाइनों के बीच पीच में खंटिभावन बनी होती है, और इनकी क्रियाने अनेक्षिक होती है, सायोजी होता आपने इक्षा के द्वारा नहीं कर सकते है ना जैसे हम पलग जुकाना है ना हिर्दय की सांस लेना चोड़ना और हाथ पर चलाना अन्यक्षे हाथ पर नहीं भी चला सकते है उसको अन्यक्षे भी कल पह सकते है और एक्षे की उपर आता है कि हम हाथ लाया हाथ का क्या करें एक्सरसाइज करें नहीं करें यह सब आपकी हिर्दय पेसी के चित्र के बारे में बताया कि हिर्दय की पेशियों की बारे क्या है हिर्दय की पेसी का चित्र क्या होता है और इसमें म्यूखियों भी होता है हिर्द क्रेक आ रहे हैं और इनको आपको कापी में लिख रहे हैं